तो हेलो दोस्तों, welcome back electrical knowledge channel पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि सिंगल फेस मीटर का कनेक्शन किस प्रकार से करते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे तो मीटर हमने ले लिया है, सिंगल फेस का मीटर है, देख सकते हैं दोस्तों। और बात करें यहाँ पे ये देख सकते हैं ऊपर का कवर है, ठीक है। अब यहाँ पे चार लाख है, देख सकते हैं चार लाख हमारा इसमें दिया हुआ है। और यहाँ ऊपर देखेंगे तो ब्लैक कलर का हमारा पुश बटन दिया हुआ है। अगर मान लीजिए मीटर में सप्लाई देने के बाद, ठीक है दोस्तों, अगर रीडिंग इसका निकालना हो तो पुश बटन का यहाँ पे यूज करके आप यूनिट देख सकते हैं। अब बात करें यहाँ पे आप देखेंगे इसके कनेक्शन के बारे में, तो यहाँ पे कनेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। डायग्राम बना हुआ है मीटर के, यहाँ पे देख सकते हैं मीटर के ऊपर। यहाँ पे देखेंगे तो एक नंबर पे हम इन करेंगे फेस सप्लाई, तो हमारा चार नंबर से फेस सप्लाई आउट होगा। और दो नंबर पे न्यूट्रल हम यहाँ पे इन करेंगे तो तीन नंबर से हमारा सप्लाई आउट होगा, ठीक है। यानी एक और दो नंबर पे हम पोल वाली जो हमारी केबल आएगी, एक और दो नंबर पे हम कनेक्शन करेंगे और तीन और चार नंबर से घर का लोड देंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो डायग्राम बना हुआ है, आप आसानी से इसका कनेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए आपको यहाँ पे हम कनेक्शन करके दिखलाएंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं एक स्क्रू दिया हुआ है, इसको खोल लेंगे, ठीक है। यहाँ पे खोलने के बाद देखेंगे तो दो सील है, एक सील हमारा अंदर लगता है और एक सील हमारा बाहर लगता है, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल इस मीटर को हम लॉक नहीं करेंगे, ठीक है। अब तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, एक से चार तक जिस प्रकार डायग्राम पे लिखा हुआ है। उसके बाद स्क्रू जो है, स्क्रू को ओपन कर लेंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। तो मीटर का स्क्रू खोलने के बाद अब हमें क्या करना है कि एक मेन बोर्ड लेना है, आप कोई सा भी बोर्ड ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये हमारा समझिए घर का लोड है, ठीक है, इसमें हम कनेक्शन करेंगे और इसी बोर्ड से अलग-अलग रूम का कनेक्शन किया जाता है। तो दोस्तों मेन बोर्ड किस तरह से बनाया जाता है, मैंने इस पे कंप्लीट वीडियो बनाया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर देखिएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसका हम कनेक्शन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो दो वायर है हमारा, यहाँ पे देख सकते हैं न्यूट्रल फेस का, ये लोड की वायर है जो हमारा मेन बोर्ड में हमने यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है। रेड वाला हमारा फेस है और ब्लैक वाला जो देखेंगे तो हमारा न्यूट्रल है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे तो लोड वाली साइड में यहाँ पे हम कनेक्शन करेंगे।
तो दोस्तों कभी भी आप कनेक्शन कीजिएगा तो सबसे पहले आउटपुट का यानी लोड का कनेक्शन करना है, ठीक है। और इसमें दोस्तों क्या होता है कि आप हैवी वायर लगाएंगे, मोटा वायर लगाएंगे, ठीक है। इसमें अगर पतला वायर आप लगाते हैं तो वो कट जाता है स्क्रू से और स्पार्क करता है और मीटर जल जाता है। मैंने यहाँ पे केवल आपको कनेक्शन करके दिखलाया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आउटपुट यानी लोड का कनेक्शन हमने कर लिया है दोस्तों इस बोर्ड में, ठीक है। बोर्ड तो हमारा पहले का बना हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद हम लेंगे सप्लाई की वायर, यानी जो पोल से हमारी केबल आएगी उस वो वाला वायर आपको लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे तो हमने ले लिया है रेड वाला फेस और ब्लैक वाला हमारा न्यूट्रल वाला वायर है, देख सकते हैं। तो इस तरह से लगा के आपको कनेक्शन कर देना है। स्क्रू को फुल टाइट करना है। अगर आप लूजिंग रखते हैं दोस्तों स्क्रू तो मीटर हंड्रेड परसेंट आपका स्पार्क करेगा और मीटर जल जाएगा, जिससे कि आपको प्रॉब्लम हो सकती है बाद में, ठीक है। तो स्क्रू को आपको फुल टाइट करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो कनेक्शन हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ये वाली जो हमारी है पोल से सप्लाई आई है, देख सकते हैं ये दोनों पे, ठीक है। और उसके बाद ये हमारी लोड है यानी घर का लोड, तो मैंने यहाँ पे मेन बोर्ड में कनेक्शन किया। उसके बाद ये जो कवर है इसको हम कस देंगे तो सेफ्टी रहता है दोस्तों, इस तरह से कस लेंगे स्क्रू को। उसके बाद इस मीटर में हम सप्लाई देंगे, देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो सिंगल फेस मीटर का इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं वॉल में यानी दीवार में अच्छी तरीके से, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो मीटर में सप्लाई आ चुकी है, देख सकते हैं यहाँ पे मीटर में हमारा लाइट आ गया है और इसकी जो कोडिंग है वो अपना यहाँ पे दर्शा रहा है, देख सकते हैं मीटर में लाइट हमारी आ चुकी है। यहाँ पे टाइम देखेंगे तो ग्यारह बज के नौ मिनट और इकतीस सेकेंड, यानी ये सेकेंड चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे पुश करेंगे तो देखेंगे कि हमारा यहाँ पे चेंज हो रहा है डिस्प्ले। यहाँ पे तारीख आप देख सकते हैं पाँच आठ दो हज़ार बाईस, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टच करेंगे फिर दोबारा तो यहाँ पे जीरो जीरो हमारा के डब्ल्यू एच यानी जो हमारा यूनिट होता है यहाँ पे जीरो जीरो दिखा रहा है। अभी ये जो मीटर है बिल्कुल नया मीटर है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद यहाँ पे एमसीबी को हम ऑन करेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे तो इंडिकेटर में हमारी सप्लाई आ चुकी है, ठीक है दोस्तों। अभी फ़िलहाल यहाँ पे इस बोर्ड में देख सकते हैं लाइट आ चुकी है और इसको हम यहाँ पे जो होल्डर है इसको बल्ब लगा के हम आपको चेक करके दिखलाएंगे कि हमारा ये बल्ब जलता है कि नहीं। यहाँ पे ऑन कर रहे हैं, देख सकते हैं बल्ब हमारा जल रहा है। तो दोस्तों अभी हमारा इसमें लोड नहीं है, बिल्कुल लोड नहीं है, क्योंकि जो हमारा ये बल्ब है सात वाट का है। तो जैसे जैसे लोड बढ़ता है दोस्तों तो मीटर की जो रीडिंग है बदलती रहती है, ठीक है। तो लोड के हिसाब से मीटर अपना बताता है कि कितना यूनिट आप खर्च किए हैं कितना नहीं, ठीक है दोस्तों। तो कनेक्शन आपने देखा कि किस प्रकार से कनेक्शन किया जाता है, ठीक है दोस्तों। कंप्लीट आपको कनेक्शन हमने यहाँ पे करके दिखलाया है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको नॉलेज मिल गया होगा दोस्तों।
तो बात करते हैं इसको लॉक कैसे किया जाता है, तो उस पर भी मैं एक वीडियो बनाया हूं दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे, ठीक है, यहाँ पे एक सील अंदर लगता है और एक सील बाहर लगता है, ठीक है। और यहाँ पे इसका जो कवर है इस तरह से हम लगा के बैठा देते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी मैं इसको नहीं बैठा रहा हूँ, उस पर मैंने वीडियो बनाया है कि मीटर को कैसे लॉक करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।